आज हम एक किताब पढ़ेंगे। इस किताब का शीर्षक है पारिवारिक पेड़। इस किताब को लिखा है जॉश पाइक ने और इसमें चित्र बनाए हैं रोनोजॉय घोष ने। चलो शुरू करें। पारिवारिक पेड़। आरंभ हुआ एक बीज से और वह बीज था मैं। दिन पर दिन लाल ईंट की दीवारों के साथ साथ मैं भी बढ़ता गया। जैसे जैसे दीवारें बढ़ते बढ़ते छत को छूने लगी, वैसे वैसे मेरी जड़ें गहरी जाने लगी। और फिर समय के साथ बगीचा हँसी के खिलखिलाहट से भर गया। छोटे छोटे हाथों की निशानियाँ मेरे तन और डाली पर पड़ने लगी। एक दिल और तीर का नक्शा बन गया। मौसम बदलने लगे, दावत और अकाल, सूखा और तूफ़ान, हँसी, आँसू, सन्नाटा, गीत। हमारी जड़ें गहरी हुई, हमारी जड़ें तगड़ी बनी। फिर एक दिन मेरी डालों के लिए ये छोटे हाथ बहुत बड़े हो गए। मैं छोटा ही रह गया। और कुछ समय के लिए वे सब चले गए अपने बगीचे में अपने पेड़ उगाने। और मेरे बीज भी नाचते हुए हवा में उड़ गए। बस गए दूर, न मुझे दिखा, न मुझे समझा। हमेशा के लिए मुझसे दूर, परंतु हमेशा मेरे अपने ही। और फिर सूर्य की किरणों की तरह चमकते हुए नन्ही आवाज़, नन्ही खिलखिलाहट फिर लौट आए। गाने लगे, एक दिल, एक तीर। नन्हे हाथ नए पर जाने पहचाने। मेरे तन पर नई निशानियाँ आ गईं, परंतु पीड़ा के बिना। अब मेरी डालें मज़बूत थीं उन नन्हे हाथों के लिए और चौड़ी थीं उन नन्हे पैरों के तर उन नाजुक जीवों के लिए।
मैं फिर बढ़ने लगा, सूरज की ओर पहुँचने लगा, ताकि वे और ऊपर चढ़ पाएँ, और ऊपर। और हाँ, वह पहुँच गए, आकाश तक पहुँच गए। आरंभ हुआ एक बीज से और वह बीज था मैं।